सब्सक्राइब कीजिए मेस एस्पेशल को और दवाईए इस घंटे को ताकि दैनिक रासी फल की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके मेस रासी वालों का आजी का रासी फल यानी की 11 सेप्टिम्बर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 11 सेप्टिम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है नबमी नक्छत्र है म्रिग सीरा पक्च है क्रिस्न पक्च दिन है सुक्र बारे आज के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बज के 4 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 6 बज के 30 मिनट में रितू है सरद आज का दिन काल है 12 घंटे 26 मिनट 10 सेकेंड का महिना है अस्विन आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 50 मिनट एम से 12 बज के 42 मिनट पी एम तक आज के दिन राहु काल सुरू होता है 10 बज के 44 मिनट एम से 12 बज के 17 मिनट पी एम तक आज के दिन दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वेडियो के नीचे आप जै मादुर्गे कमेंट कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वेडियो को आप लाइक कर दें दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा तोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रियास करें शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके दामपत्ते जीबन ने आपके बैबाहिक जीबन के बारे में दोस्तों दामपत्ते जीबन के दृष्टी कोन से आपका शमय शामान ने तौर पे सही रहेगा लेकिन आज के दिन अपने जीबन साथी के बारे में कुछ भी बोलने से पहले आपको सोचना होगा आपको विचारना होगा क्योंकि आज के दिन संभब है कि किसी छोटी मोटी बात को लेकर आपके जीबन साथी के साथ आपका नोक जोक हो सकता है वैसे अगर आपके कामकाज आपके काड़े अच्छत्र की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही जयादा बहतर और सांदर है आज के दिन अगर अपने कामकाज में अपने काड़े च्छित्र में आप कोई पडिवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन के दृष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ अवश्य देगा वैसे अगर आपके घर पडिवार की बात करें तो घर पडिवार के दृष्टी कौन से आपका शमय शामानने से बहुत जियादा नीचे है आज के दिन अपने घर पडिवार में आप अपने फैसले को अपने घर वालों पर थोपने से बचने का प्रयास करें अगर आज के दिन आपके फैसले से आपके घर पड़िबार में कोई ब्यक्ती सहमत नहीं है तो इन चीजों को आपको इगनौर करना होगा अनिता आने वाले शमय के दोरान आपके घर पड़िबार में आपको पड़ेसानी का सामना करना पड़ेगा दोस्तों अगर आपके प्रेम शंबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय शामान ने तोर पे सही रहेगा तो इसके बाद बाद करते हैं कि आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग, भाग्यसाली अंक और आपके आज के दिन का उपाई क्या है दोस्तों उपाई बहुत ही ज्यादा सामान और आसान है आज के दिन आप मांस, मदीरा या अन्य तामसिक वस्तूओं का त्याग कर दें अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला शमय सांदर हो जाएगा दोस्तों आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है तीन जनी कि थिरी आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग है के सरिया और पीला तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वेडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद